हाय एवरीवन, आइए आज की इस वीडियो में हम क्लास नाइन्थ के बायोलॉजी भारती वन बुक का चैप्टर नंबर टू ऊतक ऊतक चैप्टर से रिलेटेड अति लघु उत्तरीय क्वेश्चंस आज की इस वीडियो में कवर करने वाले। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, एक पादप ऊतक का नाम बताएं। तो जाइलम एक पादप ऊतक का एक उदाहरण है, ठीक है। नेक्स्ट है, जड़ के शीर्ष पर कौन सा ऊतक पाया जाता है? तो शीर्षस्थ विभाज्योतक ऊतक जड़ के शीर्ष पर पाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है, सरल ऊतक के दो उदाहरण दे। तो मृदुतक और स्थूलकोण, ये दोनों सरल ऊतक के उदाहरण हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, किस ऊतक के कोशिकाएं, किस ऊतक की कोशिकाएं सदा विभाजित होती रहती है? तो विभोज्योतिकी ऊतक, विभोज्योतिकी ऊतक जो है सदा विभाजित होती रहती है, ओके। नेक्स्ट है, विभोज्योतिकी ऊतक को किस आधार पर विभाजित किया जाता है? तो विभोज्योतिकी ऊतक को तीन आधार पर विभाजित किया जाता है। पहला है शीर्षस्थ, दूसरा है पार्श्वस्थ, ती, और तीसरा है अंतर्वेशी, ठीक है। नेक्स्ट है, किस सरल ऊतक में अंतरकोशिकीय स्थान होता है? तो मृदुतक में, मृदुतक में अंतरकोशिकीय स्थान होता है। दो ऊतकों के नाम बताएं जो पौधों को यांत्रिक सहायता देता है। तो स्थूल कोण ऊतक और दृढ़ ऊतक, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट है, वैसे मृदु ऊतक को क्या कहते हैं जिसमें क्लोरोफिल पाया जाता है? तो हरित ऊतक क्लोरिनकाइमा में क्लोरोफिल पाया जाता है, ठीक है। यानी उसे क्या कहते हैं? हरित ऊतक क्लोरिनकाइमा कहते हैं, ओके, जिसमें कि क्या पाया जाता है? क्लोरोफिल पाया जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस ऊतक की कोशिकाओं में भित्ति अनियमित ढंग से कोनों पर मोटी होती है? ओके, यानी कि कोने पर जो है, कॉर्नर पर अनियमित ढंग से क्या होती है? ये मोटी होती है, तो स्थूल कोण ऊतक में, ठीक है। नेक्स्ट है, नारियल का रेशा किस ऊतक का बना होता है? तो ये स्थूल कोण ऊतक का बना होता है। नेक्स्ट है, मृदु ऊतक कोशिकाओं की दो विशेषताएं लिखें। तो मृदु ऊतक के दो विशेषताएं, कोशिकाएं की हम विशेषताएं लिखेंगे। पौधों को ये सहारा देता है, ये खाद्य पदार्थ का संचय करता है, ठीक है। नेक्स्ट है, दो अस्थायी पादप ऊतकों के नाम लिखें। तो सरल अस्थायी ऊतक और जटिल अस्थायी ऊतक, ठीक है। नेक्स्ट है, जाइलम का निर्माण किन तत्वों से होता है? तो जाइलम, जाइलम का निर्माण जो है चार तत्वों से होता है। पहला है वाहिनिकाएँ या इसी को ट्राइकिड्स बोलते हैं, दूसरा है वाहिकाएँ, तीसरा है जाइलम तंतु और चौथा है जाइलम मृदुतक, जाइलम मृदुतक, ठीक है, जाइलम मृदुतक, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जाइलम का मुख्य कार्य क्या है?
तो जाइलम का क्या क्या मुख्य कार्य है? देखिए, जाइलम के मुख्य कार्य निम्नलिखित है। पहला, यह पौधों को यांत्रिक सहायता देती है। यह जल को तने द्वारा जड़ से पत्ती तक पहुंचाती है। यह हो गया इसका पहला काम। दूसरा है, यह मुख्यतः पौधों को यांत्रिक सहायता प्रदान करते हैं, ठीक है। तीसरा इसका कार्य है, यह भोजन संग्रह करता है, ओके, एवं किनारों की ओर पानी के पार्श्वीय संवहन में मदद करता है, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस ऊतक द्वारा पौधों में खाद्य पदार्थों का संवहन होता है? तो फ्लोएम ऊतक के द्वारा। किन्हीं दो प्रकार के एपिथेलियमी ऊतक का नाम बताएं। तो पहला है शल्की या शल्काय एपिथेलियम, दूसरा है स्तंभाकार एपिथेलियम। नेक्स्ट है, त्वचा की सतह पर किस प्रकार की एपिथेलियम ऊतक पाई जाती है? तो ये पाई जाती है शल्काय एपिथेलियम नामक ऊतक, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 19 है, पक्ष्माभी एपिथेलियम की सीलिया में होने वाली गति क्या कहलाती है? तो पक्ष्माभी एपिथेलियम की सीलिया में होने वाली गति सीलिया सिलियरी गति कहलाती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयोजी ऊतक के दो उदाहरण दे, ओके। तो एरी एरियोलर ऊतक और दूसरा है एडिपोज ऊतक, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 21 है, संयोजी ऊतक कितने प्रकार के होते हैं? तो संयोजी ऊतक जो है तीन प्रकार के होते हैं। पहला है वास्तविक संयोजी ऊतक, दूसरा है तरल संयोजी ऊतक या इसी को संवहन ऊतक भी बोलते हैं, ओके। तीसरा है हमारा कंकाल, ओके। तीसरा यहाँ पे नहीं लिखा हुआ है बट लिख लीजिएगा कंकाल ऊतक, ठीक है। कंकाल ऊतक, कंकाल ऊतक, ठीक है, कंकाल ऊतक, ठीक है, ये तीसरा है आपका, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एरियोलर ऊतक में पाए जाने वाली दो प्रकार की कोशिकाओं के नाम लिखें। तो पहला है फाइब्रोब्लास्ट और हिस्टोसाइट्स, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एडिपोज ऊतक में पाए जाने वाली संचित पदार्थ क्या है? तो वो है वसा, ठीक है। नेक्स्ट है, अस्थियों को मांसपेशियों से जोड़ने वाली ऊतक क्या कहलाती है? तो टेंडन कहलाती है। क्या कहलाती है? टेंडन, ठीक है। नेक्स्ट है, अस्थि को अस्थि से जोड़ने वाला ऊतक क्या कहलाता है? तो लिगामेंट अस्थि कहलाता है। नेक्स्ट है, दो मुख्य प्रकार के कंकाल ऊतक नाम लिखिए। तो पहला है उपस्थि ऊतक और दूसरा है अस्थि, ठीक है। नेक्स्ट है, उपस-, उपास्थि के मैट्रिक्स में पाई जाने वाली कोशिकाएं क्या कहलाती है? तो ये कहलाती है कॉन्ड्रियोब्लास्ट उपास्थि। दो प्रकार के तरल उत-, तरल संयोजी ऊतक नाम बताएं। तो वो है आपका पहला रुधिर, दूसरा प्लाज्मा, ओके।
नेक्स्ट है, रक्त के प्लाज्मा में पाए जाने वाली तीन प्रकार की रुधिर कणिकाएं कौन-कौन से हैं? तो पहला है लाल रक्त कणिकाएं, जिसे हम लोग आरबीसी कहते हैं, ठीक है, यानी रेड ब्लड ब्लड सेल, ठीक है। नेक्स्ट है श्वेत रक्त कोशिकाएं, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, डब्ल्यूबीसी, व्हाइट ब्लड सेल, ठीक है, डब्ल्यूबीसी, ओके। और तीसरा है प्लेटलेट्स। नेक्स्ट है, शारीरिक अंगों में गति किस प्रकार के ऊतक के कारण होता है? तो ये होता है पेशी ऊतक के कारण शारीरिक अंगों में गतिविधि, ठीक है, गति। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, जंतुओं का मस्तिष्क किस प्रकार के ऊतक का बना होता है? तो ये तंत्रिका ऊतक का बना होता है। नेक्स्ट है, तंत्रिका ऊतक की इकाई क्या कहलाता है? तो न्यूरॉन या तंत्रिका कोशिका कहलाता है, ठीक है। नेक्स्ट है, बहुकोशिकीय जीवों में कार्यों दक्षतापूर्वक संचालन क्या अव्यवस्था रहती है? तो बहुकोशिकीय जीवों में कार्यों के दक्षतापूर्वक संचालन के लिए कोशिकाओं के भिन्न भिन्न समूह होते हैं। कोशिकाओं के इस समूह को ऊतक कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, समान उत्पत्ति तथा समान कार्यों को संपादित करने वाली कोशिकाओं के समूह क्या कहलाता है? तो ये ऊतक कहलाता है। तने की चौड़ाई में वृद्धि किन ऊतक के निर्माण से होती है? तो ये होता है पार्श्व विभोज्योतिकी ऊतक के निर्माण के से, ठीक है। पत्तियों के आधार या टहनी के पर्व के दोनों ओर पाए जाने वाली ऊतक क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है अंतर अंतर्देशीय या अंतर्वृष्टि ऊतक, ठीक है। नेक्स्ट है, अस्थायी ऊतक का निर्माण किस ऊतक की वृद्धि के फलस्वरूप होता है? तो ये अंतर्वेशी या अंत अंतर्वृष्टि ऊतक के वृद्धि से होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरल अस्थायी ऊतक किस प्रकार की कोशिका में पाया जाता है? तो ये समरूप कोशिका में पाया जाता है, ओके। नेक्स्ट है, जलीय कोशिक जलीय पौधों में मुख्यतः किस प्रकार का ऊतक पाया जाता है? तो इसमें पाया जाता है वायुतक या इसी को एरेनेकाइमा कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, किस ऊतक की कोशिकाएं मृत, लंबी, संकरी तथा दोनों सिरों पर नुकीली होती है? तो ये है दृढ़ ऊतक या स्क्लेरेन्काइमा, स्क्लेरेन्काइमा, ठीक है, sclerenchyma, okay. Question number forty one है, शुष्क स्थानों पर पाए जाने वाले पौधों में एपिडर्मिस की कोशिकाओं के ऊपर किसकी एक परत होती है? तो ये होती है क्यूटिकल, क्यूटिकल की परत होती है, ठीक है। नेक्स्ट है, क्या कॉर्क कोशिकाओं में जीवद्रव्य पाया जाता है? तो नहीं, कॉर्क कोशिकाओं में जीवद्रव्य नहीं पाया जाता है। दो या दो से अधिक प्रकार की कोशिकाओं से बने ऊतक क्या कहलाती है? तो जटिल अस्थायी ऊतक कहलाती है, ओके। जाइलम एवं फ्लोएम मिलकर किसका निर्माण करते हैं? तो संवहन बंडल का।
सहकोशिकीय चालनी नलिका के किस भाग में अवस्थित रहती है? तो ये रहती है पार्श्व भाग में। किस जंतु ऊतक की कोशिकाएं फर्श या दीवार पर लंबी चपटी ईंटों की तरह दिखती है? तो ये शल्की या सलकाब एपिथेलियम में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 47 है, किस ऊतक के मुक्त सिरे पर सूक्ष्म रसांकुर विद्यमान होते हैं? तो ये होते हैं स्तंभाकार एपिथेलियम में, ठीक है। नेक्स्ट है, छोटी आंत के भीतरी स्तर का निर्माण किस ऊतक से होता है? तो स्तंभाकार एपिथेलियम ऊतक से होता है, ठीक है। नेक्स्ट है, घनाकार कोशिकाओं वाले ऊतक को क्या कहला, क्या कहते हैं, यानी क्या कहलाते हैं? तो ये क्यूबाइडल एपिथेलियम कहलाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, अंडवाहिनी अंडाणु को एक ही दिशा में जाने देने के लिए किस ऊतक की कोशिकाएं मदद करती है? तो पक्षमाभी या पक्षमल, पक्षमल एपिथेलियम, ठीक है। नेक्स्ट है, एंटीबॉडी, एंटीबॉडी का निर्माण किन कोशिकाओं द्वारा होता है? तो एंटीबॉडी का निर्माण जो होता है ये होता है प्लाज्मा कोशिका द्वारा, ठीक है। किस ऊतक के तारे जैसे कोशिकाएं होती है? तो जालबद्ध संयोजी ऊतक के, ठीक है। नेक्स्ट है, बाह्य कर्ण में किस प्रकार का ऊतक पाया जाता है? तो कंकाल ऊतक। नेक्स्ट है, हैवर्सियन, हैवर्सियन नलिकाएं कहाँ पाई जाती है? तो ये मैमोलियन आस्थ के अनुप्रस्थ काट में पाई जाती है। ओके, आयतन के हिसाब से प्लाज्मा रुधिर का कितना प्रतिशत होता है? तो 55% प्लाज्मा होता है, ठीक है। किस प्रकार की रुधिर कोशिकाओं में केंद्रक नहीं पाया जाता है? तो लाल रक्त कोशिकाएं में यानी आरबीसी में जो है, अ, केंद्रक नहीं पाया जाता है, ठीक है। लाल रुधिर, लाल रुधिर कणिकाओं में, यहाँ पे कर दीजिएगा लाल रुधिर कणिका, ठीक है, र-, लाल रुधिर कणिकाओं में पाए जाने वाले प्रोटीन रंजक को क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं हीमोग्लोबिन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 58 है, एक न्यूरॉन के एक्सॉन के अंतिम छोर की शाखाएं दूसरे न्यूरॉन के डेंड्राइट्स जुड़कर क्या बनाती है? तो ये सिनेप्स बनाती है, सिनेप्स बनाती है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं।